Hi guys, welcome back. Friends, आज है 10 अप्रैल, मंडे का दिन है और आज मैं अपने terrace गार्डन से फिर से french beans हार्वेस्ट करने जा रही हूँ। french beans लेने से पहले उसके पास वाले पॉट में ही दो टमाटर बड़े-बड़े हो रहे हैं हार्वेस्टिंग के लिए, तो पहले वो टमाटर ले लेती हूँ। Friends, ये वही टमाटर हैं जिनके बीज बेटी यूरोप से लाई थी। आपके साथ मैंने सब शेयर किया था, वो वाले बीज बोने से लेकर साइज़ के सारी अपडेट्स आपको दी थी। I hope आपको याद होगा। देखो साइज़ अभी भी कितना बड़ा है इन टमाटरों का, हालांकि पिछले सीज़न में बोए थे मैंने। कुछ समय पहले मैंने सोचा था कि इसको यहाँ से उखाड़ दूं, पर फिर देखा कि चाहे ये पौधा थोड़ा सूख रहा है, चाहे एक तरफ को झुक गया है, बट टमाटर अभी भी अच्छे से दे रहा है। तो फिर डिसाइड किया कि नहीं उखाड़ती अभी इसको। और देखा आपने, आने वाले समय में बड़े-बड़े टमाटर अभी और मिलेंगे यहाँ से मुझे। तो ये दो टमाटर जो रेडी हो गए हैं उनको लेकर अब हम चलते हैं french beans लेने। Friends देखो, अभी 7 अप्रैल को ही यहाँ से हार्वेस्ट ली थी और आज है 10 अप्रैल। 7 अप्रैल को जो छोटी-छोटी beans आपको दिखाई थी ना, वो आज रेडी हो गई हैं हार्वेस्टिंग के लिए। मतलब 2 दिन में ही, 7 तारीख को पहले ली थी, आज 10 तारीख की है। यही तो फ़ायदा है terrace gardening का, जैसे जैसे सब्जी पकती जाए लेते जाओ, फ्रेश फ्रेश सॉफ्ट सॉफ्ट। और सबसे बड़ी बात, 100% ऑर्गेनिक वेजेस। मेरे पौधे चाहे ख़राब हो जाएं, लेकिन कभी भी मैं उनमें कोई भी केमिकल पेस्टिसाइड या फर्टिलाइज़र नहीं डालती हूँ, कभी भी नहीं। वैसे जब terrace gardening स्टार्ट की थी तब कई बार पौधे हो जाते थे ख़राब, कीड़े वगैरह लग जाते थे, पर अब तो ये समस्या कम ही आती है क्योंकि समय के साथ साथ काफ़ी कुछ सीख भी लिया और मिट्टी भी काफ़ी हेल्दी, काफ़ी उपजाऊ बन गई है। देखो अभी भी कुछ छोटी, कुछ बहुत छोटी french beans बन गई हैं यहाँ पर, ये भी जल्दी ही बड़ी हो जाएंगी हार्वेस्टिंग के लिए।
Friends, उस दिन भी मैंने यहाँ से beans लिए थे, है ना, आज फिर से beans लिए हैं और आपको दिखाए भी हैं कि कितने छोटे छोटे beans जो हैं और भी बन रही हैं french beans इस पे। तो जब पौधे को फल देना होता है ना हमें, मतलब फसल देनी होती है, तो उसमें मिट्टी की बहुत एनर्जी लगती है। तो क्योंकि अब पौधे की काफ़ी सारी एनर्जी, जो मिट्टी की काफ़ी एनर्जी है ना, लग गई है, तो थोड़ी सी vermicompost जो है मैं इसको दे रही हूँ। तो एक दो हार्वेस्ट के बाद थोड़ी सी vermicompost, ज़्यादा नहीं, लेकिन ये है कि ये देखो मैं दे रही हूँ यहाँ पर, ये देखो vermicompost दे रही हूँ। वर्मी, ये जब से मैंने ये vermicompost डालनी स्टार्ट करी है ना, तब से Friends देखो कितनी भुरभुरी है और कितनी क्लियर है, कितनी क्लीन है, मतलब कोई हाथ लगाते हुए इसको अजीब नहीं लगता। बहुत ही प्यारी है ये vermicompost। तो बस एक मुट्ठी दे देती हूँ मैं सिर्फ, और फिर एक दो हार्वेस्ट के बाद फिर दे दूंगी, ऐसे फैला दूंगी मैं। तो एक मुट्ठी बस बहुत है। और फिर उसके बाद हल्की हल्की गोडी कर दो, हल्की हल्की करनी है।
ताकि हवा आए तो उड़े भी ना ये और ये बीच में चली भी जाए। फिर इसको पानी देंगे हम। अब पानी मैंने दे दिया इसको पहले हार्वेस्ट करने के बाद दे दिया था। अब ये हल्का हल्का इसको मैंने गोटी कर दी और ये फिर से मेरा पौधा तैयार है अच्छे अच्छे french beans मुझे देने के लिए।
अभी और भी अच्छी हो रही है, तोरी भी अच्छी हो रही है। यहाँ पर ये खरबूजा है, ये भी अच्छे से हो रहा है, पंपकिन भी अच्छे से हो रहा है। तो बस चलो आज के लिए Friends इतना ही। जल्दी ही मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय Friends.